जंगल में मिला 19 वर्षे युवक का शव कोडर्मा चिले के तिलया थाना शेतर अंतर्गत डोयाडीस से लापता युवक का फंदे से जूलता हुआ शव शुकरवार को बरामत किया गया युवक का शव तिलय थाना शेत्र के रोहंगिया टान जंगल से बरामत किया गया वही मिली जानकारी के अनुसार जंगल की तरफ गए कुछ स्थानिये लोगों ने एक पेड़ पर रसी के फंदे के सहारे जूलते एक युवक का शव देखा इसके बाद तुरंत इसकी सूचना आसपास के लोगों को दी सूचना मिलने के बाद स्थानिये लोग मौके पर पहुँचे और शव की शिनाक्त की शव की पहचान अमर कुमार के रूप में हुई आपको बता दें कि 13 फरवरी से गायब दोयाडी निवासी उनीस वरशी अमर कुमार का शव मिलने के बाद घर सनाटा पसर गया शव बरामद होने के बाद इसकी सूचना तिलया पुलिस को दी गई जां सूचना मिलने पर तिलया थाना प्रभारी अजय कुमार दलबल के साथ घटना स्थल पर पहुँचे और मामले की जांच शुरू कर दी घटना स्थल के पास से युवक का साइकल और चपल बरामद हुआ है बता दें कि युवक के गुमशुदा होने के बाद उसके पिता ने तिलया थाने में गुमशुदी की शिकायत दर्श कर आई थी पुलिस मामले की गंभीरता को लेकर जांच में जुट गई है